वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the art of living के फैकल्टी Swami Vaishampayan जी की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। सातवां सीजन शुरू होने जा रहा है और इस सातवें सीजन में भी योग वशिष्ठ में हमें बहुत ही दिलचस्प और अद्भुत ज्ञान सुनने का मौका मिलने वाला है। आने वाले सातवें सीजन की शुरुआत होगी उद्दालक नाम के ऋषि के कहानी से। गंधमादन पर्वत पर उद्दालक ऋषि ने कैसे आत्मज्ञान प्राप्त किया? खुद किशोर अवस्था से ही उनमें ये रुचि थी कि ये जीवन क्या है, मोक्ष कैसे प्राप्त हो सकता है, और उसके लिए उन्होंने खुद ही चिंतन करना शुरू किया, मनन करना शुरू किया। ये चिंतन और मनन करते समय क्या-क्या अनुभूतियां उनको आई, क्या-क्या अनुभव उन्होंने किए, क्या-क्या समझ में उनके आया, ये एक बहुत ही सुंदर विश्लेषण हम इस सारे कहानी के माध्यम से देखने वाले हैं। ये कहानी खत्म होते होते प्रभु रामचंद्र जी को महर्षि वशिष्ठ जी आत्मज्ञानी कैसे होता है उसके बारे में भी बहुत सुंदर ढंग से बताने वाले हैं। वो खत्म होते ही एक बहुत ही सुंदर कहानी, दिलचस्प कहानी आने वाली है मांडव्य ऋषि और सुरघु राजा की। सुरघु राजा कैलाश पर्वत पे रहने वाले, उन्होंने मांडव्य ऋषि के उपदेश से कैसे आत्मज्ञान प्राप्त किया। देखो, गुरु कुछ भी बताते हैं, उनके उपदेश का पालन करते ही हम कैसे आत्मज्ञानी बन सकते हैं, ये इस कहानी के माध्यम से हमें आने वाले इस सीजन में देखने को मिलने वाला है। उसके बाद उसी कहानी को जोड़ते हुए और एक राजा थे परीघ नाम के। वो परीघ नाम के राजा भी आत्मज्ञानी थे और सुरघु भी आत्मज्ञानी थे। उन दोनों में, दो आत्मज्ञानियों में एक बहुत ही दिलचस्प चर्चा हुई। क्या चर्चा हुई कि दोनों ने अलग-अलग प्रकार से आत्मज्ञान प्राप्त किया था।
सुरगु ने आत्मज्ञान प्राप्त किया था गुरु के उपदेश से, और राजा परीग ने आत्मज्ञान प्राप्त किया था स्वप्रयास से। तो दोनों में दिलचस्प चर्चा है कि क्या वो आत्मज्ञानी कुछ अलग है क्या, ये आत्मज्ञानी कुछ अलग है क्या। एक किसी विशिष्ट पद्धति से आत्मज्ञान प्राप्त कर लेते हैं तो क्या अलग अनुभूति आती है क्या, जीवन अलग होता है क्या। बहुत ही सुंदर और दिलचस्प ये बातें सारी हम देखने वाले हैं। फिर आखिर में ऋषि उद्दालक, ऋषि वीतहव्य की कहानी हम देखेंगे। वो भी बहुत सुंदर और दिलचस्प कहानी है कि कैसे वो एक पर्वत के गुफा में जाकर बैठे और वहां पर उन्होंने आत्मचिंतन करते करते वह परम चेतना की स्थिति प्राप्त कर ली। उसके बाद उन्होंने क्या-क्या अनुभव किया, कितने वर्षों तक वह देवता बनकर रहे, इंद्र बनकर रहे, शिव के दूत बनकर रहे, और फिर से उन्होंने अपने ही काया में प्रवेश किया और अपना जो बाकी का जीवन था वो एक जीवन मुक्त की तरह जिया बिताया। बहुत ही सुंदर और दिलचस्प ये सीजन आने वाला है। उसके बीच-बीच में बहुत सारे ऐसे, अ, टेक्निक्स के ऊपर भी चर्चा होगी। कुछ प्राणायाम की टेक्निक है, कुछ ध्यान की टेक्निक है जो मुक्ति के राह पर हमें आगे बढ़ाती है। ऐसे बहुत कुछ मिला जुला ये जो सीजन है, सातवां सीजन, वो होने वाला है। स्टे ट्यून, जुड़े रहिए। बहुत ही जल्दी हम अपना सातवां सीजन शुरू करने वाले हैं योग वशिष्ठ का। तब तक के लिए जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।